तुल्सी, अभी तक तुम यही बैठी हो, पुजा का समय हो गया है, माला लेकर आओ पुजा का साबान दो आता रहेगा, जा के खाने की व्यवस्ता करो पुल्राज, जा कर देखो दादा जी तैयार हुए कि नहीं? ठीके बाबी जी पंडित जी बिबी जी अभी तक बद्री नाची नहीं आए, वो नामकरण में कहें, क्या कि नामकरण का पैसा ज्यादा मिलता है ना, दिया जलने से पहले आ जाएंगे जय वेंकटा, जय वेंकटा, जय गोविंदा, गोविंदा, शुरू हो जाओ, शुरू हो जाओ यवाओनात Talking तो विंदा नपपई! नपपट! झाल... अज एक बच्चे की जान बचाएं तेरी पगार बढ़ा दूगा दस रुपय अभी गुंडों के यहां पूझा का कार या संपन्न हो जाएगा अगली बुकिंग का जुगाड़ हुआ अगले पाच दिनों के लिए जिस रिपोर्टर ने आपको अख़बार में रेट माफिया बताया उसे उठा कर ले आया हूँ गुर्दे प्रणाम मैं अंदर जाता हूँ आप एक दम वक्त पर आए और टाइम मिलेगा वक्त से पहले पहुंचूंगा तो हम नदियों से रेट निकाल कर बेचे या लोगों के गुर्दे कलेजी बेचे तेरे बाप का क्या जाता है सारी मंदरी कठे का तूने ले रखा है हाथ में कलम आ गई तो कुछ भी चापेगा तेरी बतकिस्मतिकी रिपोर्ट तो हम लिखेंगे पुजा से पहले ही ये लोग नारियल क्यों भोड रहें बाई अब पंडित लोग नारियल फोड के श्री गणिस करते हैं ये गुंडे हैं सर फोड के श्री गणिस करते हैं तुम्हारा मतलब इनके लिए नारियल और मनुश्य एक जैसे हैं देखे आप लोग भगवान की पूजा करते हैं ये लोग इंसान को डाइरेक्ट भगवान तक पहुचाते हैं आइंदा कभी मेरा नाम नियूफ पेपर में छापाना तो अगले घंटे में ही तरी मात की खाब पूजा का कमिशन भूल जा चलम जल्दी यह यहां क्या देख रेल है यह पान की धाली पूजा में रख दे और हां चूना मत लगा रहा मैं ना क्या आता हूं हुआ हुआ है ना ही हम हाः आता है पंडी जी धुड़ा कम कीजिये ना दद्दू को खासी हो रही है तो अफ्रीका से आया है क्या हवन की आग से धुरुआ नहीं निकलेगा तो क्या मेंका निकल के निरित्ति करेंगी पंडी जी दद्दू को दम्मे की बिमारी है थोड़ा घी और लकड़ी कम दालो यार तो क्या कैंडल जला के पूझा कर देवें तेरी इतनी जलरी तो खुदा के बढ़िया लकड़ी डालता रहे तो तू भी डाल भगवान का काम है थोड़ा पवित्र धुआ लेलो पुआ पुआ लेलो पूर्णा हुती समर पयामी एक चीज नोटिस की आपने ददू होम हवन सब के लिए था लेकिन इसका सारा फल केवल आपको मिल रहा है मेरा आपसे वादा है ददू कल सुभा तक आप चेहर से उठ जाओगे लोग फिकर को धुए में उड़ाते हैं ददू ददू यहां पर तो धुए ने इनको उड़ा दिया हुआ उपर वाले ने उपर उठाली हों अरे पवित्र धुए से कभी कोई मरा है आज तक इनका टिकेट पहले ही कट चुका था बस वीज़ा अभी मिला है इसमें हमारा क्या दोश ए लॉयर कैफे हुआ पुजारियों ने पवित्र धुआ दे दे कर परलोग बेज दिया इन चारों की फमाधी यही बहातो लगता है यह लगकदियय का काम केसी कीलने अरे भुओ हरी औहो हम भागो हरी ए पंडीत ल्ब गंस उंपा बहुन के बागए लागता हम एंक बागो यह अंथे जल्दिवागो प्रवेश कीजिए ना प्रष्थान करो देखा बाई एसी वाली टेक्सी पे गए दुलाई मत करो भाई तुने कमिशन के चकर में धूंगी पंडित को बुलाया हम लोग को ललू समझाए क्या बता वो लोग कहा रहता है भाई सच बोल रहा हूं मंदिर गया था तो जो पहले दिखा उसी को उठा के ले आया मात कसब मुझे उनका आता पता भी नहीं पता है भ आजाद भाई कहा मिलेंगे वो अंदर मिलेंगे तुम्हारी यहां भी मित्रता है सब धर्म एक हैं गुरू असलाम वालेकुम भाई, क्या बोलते हैं, वालेकुम असलाम कैसे हैं अपने, एक दम मास, दुआ है आपकी आजाद भाई, यहाँ थोड़ी देर आराम कर लें अगर आपकी अनुमती हो तो उसने तो हमें एक समान बनाया, लेकिन हम धरम में बंट गए, लोग तो उसको अलग-अलग नाम से पुकारते हैं, लेकिन रब तो सब के लिए एक ही है ना केदारी भाई, शुक्रिया भाई, आप आराम कीजिए, नमस्ति, अब उन कब तक यहाँ चुपे रहेंगे, मैं तो बोलता हूं, पुलिस कम्रेंट करते हैं, पुलिस ने हम शरीफों के लिए कुछ नहीं किया, इन शैतानों के लिए करेगी, हमारी हालत त्रिशंकु जैसी हो गई है, इनसे बचने के लिए हम जाएं तो जाएं कहां, हमारे पास एक योजना, क्यों नहीं यहां से प्रस्था हैं, तो हमें दो लाब मिलेंगे, पहला हमें इन कसाईयों से छुटकारा मिलेगा, और दूसरा, दिन दुगनी, राज, चौगनी, दक्षिना कमाएंगे गुरू, यहां एक रुपया है, लेकिन वहां एक डॉलर, सत्तर रुपय होते हैं, अपनी वरिष्ट बुद्धी को होश यारी का धक्का लगाएंगे, तो लाइफ स्वाहा होगी, पूजा और पूजा दोनों कर सकते हैं, वो लोग केल कर देंगे, अगर यहीं परुकर है, इससे अच्छा अमेरिका जाकर चिल करते हैं, अमेरिका जाए मेरी तूटी पूटी जूती, मैं आपने प्राणों क कप्रन लेता हूं, मैं क्या मेरी आत्मा भी अमरिका नहीं जाएंगी, क्या समय आ गया है, अपने ही घर में चोरों की तरह चुपना पड़ रहा है, तो अमेरिका चलिए न गुरूजी, वहां आवारा भवरे की तरह भिन्वनाते रहना, अरे, फिरंगी अपसराओं ने मुर्गी और देशी घी अच्छा लगता है, लड़की और तो विदेशी होनी चाहिए, पांजाए न, गुरुजी टिकेट भी सस्ती चल रही है, अरे, छुप रहो, मैरे दिमाद का हो, महां में बहुत कुछ कर सकते हैं, बच्चों के खिलोने, बड़ों के खिलोने, अरे, गुरुदेव, वैसे आपने अपना भविश्य पढ़ा है, हाँ, दिखा, सौ साल बाद हमारी अगली तीसरी पिढ़ी में प्रख्यात पंडित जन्मन लेगा, अपने बंशजों का नाम रोशन करेगा, सिर्फ भारत वर्ष में नहीं, बल्कि साथ समुदर पार, यहां का प अमेरिका चले जाएं तो बंद्रिनात को दुलहनिया मिलेगी, और हमारा शराद भी नहीं होगा, अमरीका का पारी प्रख्यात नहीं करेगा, गुरुजी, अब राज को हमारा अड्रस मिल गया, भाई मुझे एक अंतिम संस्कार बजाना है, भाई आजकल सब कुछ आदार क चिल्रन ऑफ गौड, बिलीव इन गौड, वो आपकी रक्षा करेंगे, गौड अपने चिल्डरन का कभी भी बुरा नहीं करते हैं, आओ मिलकर प्रे करें, रास्ता भटक गे हो क्या, नहीं, हम ठक गे आमी, यहाँ थोड़ी देर रिलाक्स कर आमी, माइ ब्लेस्ट वन, भाई, वो लोग चर्च में होंगे, चर्च में पंडितिया हवन करेगा, तेरा दिमाग खरब हो गया, चला गया, कैसा है चलता रहा, तो बाल बच्चे होने से पहले ही बाल उड़ जाएंगे, इसलिए तो हम चाहते आप मरने से पहले बहां का क्रिसमस भी देख लें, आपको मुख्य पुजारी बनाएगा, इसे असिस्टेंट बना देगा, इसे उसका असिस्टेंट और मुझे कैशियर बना देगा, केदारनात, अब जब जाही रहें तो, मेरे पुर्खों की दी हुई सलाह मान ले, भालत का संस्कारी पानी ले जाकर, अमरिका के समुद्र म मेरे ज़ए, और내 समन्दर का जल भर कर तो अब लेगा, आपको मेरे ले एटि खूणी तो, मैं, आप I, Stop, I said Stop, please remove your watch, take out bells, electronics, आते ही स्वाहा कर दिया, बस दोती उतरवाना बाकी रह गया है, कहा था ना नंगे पॉंगो के देश में नहीं जाना, पुर्देव सुरक्षा के कड़े इंतजाम है, अगर इन्हें शक हुआ तो हमारा चीर हरन कर देंगे, अंद्रावपणी थोड़ी है, वरना वहां डालें जान कर देशन का जन्म हुआ था, काल कोठरी में, सायरन का बजा, कहीं आग लगी है, क्या था, लफ यह खूर्था, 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 आप कर रहो, उता उठाए गुरुजी इन्हें तलाशी लेने दीजे, उता उठाए क्या करेगा, पंडित को इज़त प्यारी है, यह स्वाह करे, उससे महतरे है आप ही उठाए है, फ वरस्था, परनीजर मूत नोट्ट्था, परनीजर है, नोट बलेट्था, यंत्र ही ministry, मेरी शा़दी के लीए है, जी, वाठीम, उत्यों, वालच आवद स्जादी, मिया दाय है उत्यों, इस स्वादेशान ओल्भाग, यह आपको फ्रेस्टिन लुट का वार्यु था ख्लेंट कि यह लुड एक Gार एक मेरा आषिरवाद लेलो है यह फ्रेस्टिन जिए अहिंदु भी देस्क्राख स्वार्य मुझांओ लुड़्सिंग रहे एक रखे अप्राव जा वाव तर्चानिया अग्रशी गुश्च विशेश्वारत आप करना था आप मेरा मूड नहीं है बात नाप नहीं है लामला बहुत कंभी रहे अरिका देखे देरे भाई या उची उची मारते हैं का मोसं भी बेजमान है जल्दी पधारिये गुरुदेव जल्दी यहां की बालाएं बलाकी सुन्दर है वो देखो भूद की शाज भी है एक तस्वीर ले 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 बोलो स्वाहा अब भाई गोविंदा गोपाला अमरीका अमरीका अरे वाद तारे जमीन पेड़ जाते हैं तारे पेड़े अरे साइकल जैक्सन भाई अमरीका इतना भी बुरा नहीं है तुमने अपने दोस्त आजी की बात की थी ना जरा उसको मिस कॉल मार दे मंदर जाके नहां धो लेते अधिदास उसका नंबर गुरुजी वो मैं आधि गुरु नंबर तेरा मोशन स्लो क्यों हो गया उसका नंबर नहीं है हमारे पास नंबर नहीं है मतलब अधिदास नाम का कोई है ही नहीं गुरुदेव तुने गुरु को दुखा दिया अरे अधिदास नहीं तो जमना दास को कल कर यहां सिर्फ हम ही आपके दास है अब अमेरिका में क्या सनी लिए नहीं थे तो हमने जूटा मंत्र फूग दिया तेरी गुरू दक्षिन है उस दिन लंबी लबी छोड़ रहा था अमरिका में मैं पुजारी यह मेरा असिस्टन्ट यह उसका और वह ट्रस्टी आपका अब कर दो काई डालू यह दिन्टा हम अच्वाह जूटे फसा दिया चल कि टिटिंग जैसे हैं तो अमेरिका में अमेरिकान वड़ा प्लूट क्या दिन आ गये हैं इंडिया में यह स्टूशी नान तो बकरी भी नहीं खाएगी यह पाणी अरे बूजी दिल कर रहा है जल स अमाधी लेलू देश में िंडल क्लासे एं देश में थर्रक लासोंगे इसे कहते है क मुद्श बनादिया रहे हैं नTTौ फिल किया राइग ऐसना है चल बात इसकी दम सब कुछ इसकी वजेस चीक टारा अक हो पंडित से कैसे बना बावर ची पहले लोगों से सामागरी मंगवाते थे अब सुबह से लेके शाम तक बस सामागरी जमा करते रहा ठेक जैस, फ्लो एपल खाओ दक्षिना लेने वाले पंडित को लोग भीग दे रहे बर्गर से सब जाम हो गया क्या खा के आये थे दो प्लूँ अश्वाल क्या थे क्या सक्तित अवर्म क्या रहे क्यारे गुविंदा विश्य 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 लिए तो शुरग है अपसर आये मेंका उर्वशी रम्भा यहाँ दक्षिनाम समर्पयामी दक्षिनाम समर्पयामी सब कुछ अर्पयामी जैने पुनिय कमायों से बसूलतो करने ने एक्स्कुम्स पियोगी, तू भी पिला, नो थैंस, लिल जनम मेडम, एक सेंड, टेस्ट करके बद आता हूं, वेरी टेस्टी, द्रिंक, गुड, गुड, सोचा था, क्या, क्या हो गया, हम सबको पोंगा पंडित बना दिया, दिलकर रस्टेच ओफ लेबर्डी के लीचे तरको काड़ दू, यूर फ्यूचर इस ब्रैट लाइक और फेस, उनली में तीन कनियाओ कही होगे, छुटा दो, जागो मोहन प्यारे, उठो मेरे राज दुलारे, अरे आप से अभी बहुत वित्या सीखनी है, तुनिया चोड़ने को नहीं का, गुरुदेव, जागो मोहन प्राटे मार्या थेखना है, अरे किस् ट्रगारे मार्या है, बहुत के रखना है कि रुपड़ने को आद टो, एक, किस्तुन आप से अभी प्लीह, तुनिया, प्लीमित्स को का बार्या, रास लीला गूजी रुगई अ अरे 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 हे मुद अ अरे दोपेर हो रही हैются गुरुदेव कहा है और वन्रूम कीचिन का दो घर है यहाझनने तो कोमेंट टोइलेट की लाइन में कंहों अरे महाँ नहीं है तो पूछ रहा हूँ पता नहीं कहा चलेगा है गुर्देव, आप यहां विश्राम कर रहे हैं, बिना बताए चले आए, हमें कितनी चिंता हो रही थी, चलिए घर चलते हैं मैं कहीं नहीं जाओंगा, मॉल, बार, रेस्टरॉन, सूपरमार्केट, सब जगा सफाई कर चुका हूँ यहां के ट्रस्टी के पैरों में गिर कर इस मंदिर के साफसफाई कर लूँगा और यहीं पढ़ा रहा हूँगा, तुम लोग जाओ, मैं नहीं आओंगा, आरिवा, नाम लिया और शैतान हाजिर, आईये, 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 नमस्कार जी, मेरा नाम बद्रिनाथ है, अ भक्तों का सरा, तिरे द्वारे में आई, स्वामिरारा, स्वामिरारा, भक्तों का सरा, तिरे द्वारे में आई, भर्दे छोली तो खाली, स्वामिरारा, स्वामिरारा, भक्तों का सरा, आईये, सब लोग आती ले लीजिए, स्वामी जी अभी जो कन्या भजन गा रही थी वो वो तो चली गई उसे मैं जानती तो नहीं लेकिन वो उस्तरफ गई है धन्यवाद प्रिंगेश पीज है रहीं शुका हुआ है अद्यू निए ढुगाल शुके तो खेञ भी है कि अभूब भाड़े कहां देख रहा है केलाश प्रमध दिग गया क्या यह उससे भी अदभुत था गुरुजी पर मिल नहीं पाया पर मुझे मिल गया रहे अदभुत से भी अदभुत समाचार वो क्या मुझे इस मंदिर में जाडू पोचे का काम मिल गया सच में इस पर तो मुझ मिठा करना चाहिए सुन्द्रे वो सांता मुनी का बीच कहां पर है वो किस लिए अरे भूल दिया वहां जाके पानी जो मिलाना है आओ तो वो कन्या कप्रे भूल गई उस पर अब तक गमचा डाल दूं क्या अगर पहले मुझे गूगल बाबा ये यूट्यूब पे अमरिका के हसीन नजारे दिखाया होते तो मैं खुद तुझे अमरिका घसीट लाता सुनके दारनाथ उम्र में तुम अभी बालक हो तुमसे ये बात नहीं करनी चाहिए पर अमरिका की अपसराओं की काया देखकर मेरा कमंडलू हिल डूल गया इस देशी जल को जाके विदेशी जल में अरपन करता हूं ताल पत्र पे लिखा भविश्य सत्य हो जाएगा और मुझ गरीब को घर का खाना भी मिलेगा सो प्रतिशत सत्य होगा हे भगवान मेरा मिलाप एक लज्जाशील विशुद्ध संसकारी भारतिय नारी से करवा दो जो कम खर्चा करवाए जल मिलाते ही हो गई हल चल अए खलबली रे खलबली ये तो है एक जलपरी गुरुजी को पता चला कि वो ताड़ पत्री मैने लिखी थी तो इसी समंदर में प्राणू की आहूती दे देंगे इसका मतलब वो सब गुरुजी के पुर्खोन नहीं लिखा था नहीं मतलब ये तेरा केला कान ने उन्हें पता चल गया ताड़ पत्री का मेसेज फेक था तो तू वताएगा नहीं रेनुका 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 हाँ लांच का ताइम और अगर चलो रेनुका स्वामिरानЕ – जातर एक हैं वो सांतामवनी के बीच पे हर हम्टे करना वो हम शारे हहां के हो दे करना आप चाहिए हम पूझ चाहिए हम भूशा करके आ और जाए हम्फ सॉरी सॉरी सॉरी, हमने आपको देखा नहीं कब नहीं देखा हाँ नए भरती हुई हमारा नाम सुरेखा है हम कभी-कभी यहां आते हैं और मेरा ना ».ंक आप कहा से आई हैं अम्रावती से ओके हम लखनो से हैं एंडियन असोसेशिशन में काम करतेहैं आपको कोई भी काम हो हमें बताईए सुन्रे अदेश गुरुदेव कल यहां के पानी का मॉक्टेल बनाया और आज यह कॉक्टेल मिल गई इसे प्राशन करके नशे में जूमने का मन कर रहा है अपनी टेन को प्रेक लगाई वैसे मैडम हमारे गुरुदेव इस मंदिर में आर गुद मॉर्णिंग बॉस गुद मॉर्णिंग बॉस गुद मॉर्णिंग शॉर्ट सर्किट नहीं होता इसकी बॉड़ी की सारी वाइरिंग तो खोली पड़ी है दीरे से बात कीजिए और ना मसल से मसल कर रख देगा बॉस पंडिची आ गए हैं बद्रिनाची केदारनाची नमस्कारम पंडिच जी खर्चे का कोई टेंशन ना करो शादी का ऐसा मुहरत निकालना कि कोई परिशानी ना होगे सरस्वती देवी गुरुजी की जीवा पर विराजमान है ये शादी तो यम्राज जी भी नहीं रोक सकते सुरेखाफ पचास हजार डॉलर्स इनके अकाउंट में डाल दो पाल अधोंगा जी अब लड़का-अलड़की कुणली मिल जाए तो सगाई के लिए उत्तम रूरत निकालूंगा अधों कि 거예요 नमß्टे पंडित जी नमस्टे ये वीर सिंठ जी है और ये इनकी धरम पत्नी है, नमस्ते, ये लड़की के मामा और मामी, भाई मोहरत तो अच्छा निकाला ना, वधुवर के सितारे तो गर्दिश में थे, पर गुरुजी उन्हें लाइन पर ले आए, अरे हमारे गुरुजी मोहरत स्पेशलिस्ट है, सुरे खा तो अकेले में इनकी बहुत तारीफ कर रही थी, मैं इसके लिए स्पेशल हो, और मेरे लिए ये स्पेशल है, इस शो बाउसाय पर अपना भी महरत निकालो है, अरे पंडेजी दूत में क्यों गड़े है, अंदर आई है, अरे कठे हो, जल्दी याओना, ना अरे, वो बुड़ाव याद है, जो हमारे हवन से हेवन चला गया, ये तो उसी की पोती है, अरे नुका, अब तो गए गरुजी, फूटी किस्मत, काई से बचे तो सीधे मौत के कुए में कूत पड़े, इतने बड़े पंडे थो, खुद की कुणिली सही नहीं कर सकते क्या अरे, पंडे जी, ऐसा क्या क्या है, जो मूँ चुपा रहे हो, तुलन आ गई है, रस्म शुरू करो, शादी की रस्म या अमारी मौत की रस्म, नमस्कारब बेटी, तुम्हारी शादी का महूरत निकालने आये हैं, यह क्यों रो रही है, रोने की बारी तो हमारी है, गुरुदेव आखे रेनुका की नम है, लेकिन आसु इसके टपकरें, दोनों ने कहीं हवन तो नहीं किया, ए रेनुका, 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 जा हो तुम्हें, क्या रे केदारी, तु तो था ब्रम्मचारी, फिर आई कहां से यह नारी, तुम दोनों को देख के ऐसा लग रहा था, कि गंगा जमना का संगम हुआ है, और हम अमरिका में नहीं, प्रयाज राज में हैं, अब तु लिबर्टी देवी के तरह स्टैचू बन के क्यों खड़ बोल, वरना मैं सांता मुनी के भीच पर जाके आत्महत्य कर रहा हूँ, गुरुजी सुनिये, दरसल मैं अमेरिका आया हूँ, रेनु के लिए, उस दिन जब हम पूजा करने चिंता मनी जी के घर गए थे, तभी वहां उनकी पोती अमेरिका से घर आई थी, दादाजी, पाहे मैं आ गई, अरे गोपाज लगत अमेरिका से पोती है मेरी जल वहां, गद्दू, इस बड़ी हो गई यह मेरी बच्ची, अरे बे गद्दू डालिंग, अरे इतने दूपले हो गए हैं, रेनु के, हाई बूअ, हाई भुआ हाई पूपाजी, जिसे औ अई हाई अरे ये कौन सी चेर है? डादा जी, ये अलेक्ट्रोनिक वील चेर है ये देखे, अरे ध्यान से ये देखे, इसका लाइसेंस नी है मेरे पास इसके लिए लाइसेंस की कोई ज़रूरत नहीं मैं ये आपके लिए अमेरिका से लाई हूँ इस पर बैटके आप में जा सकते हैं और वाश्रूम भी जा सकते हैं अब आपको धक्का लगवाने की ज़रूरत ही नहीं चलो फिर एक राउंड लगाते हैं अराम से, सभल के कैसी है आपे बहुत अच्छा चलाया बेटा, कितना किस्मत वाला हूँ मैं तेरे माबाब तुझे मेरे लिए छोड़ गए पर तेरा ख्याल रखने के लिए किसी को नहीं छोड़ा मुझे उनकी बहुत याद आती है मेरा ख्याल रखने के लिए आप हैं ना दादा जी अब बस करो, चलो, अंदर चलो तुम दोनों चल्दी से फ्रेश हो जाओ आज हमारे घर में पूजा है अरे केदार ना आदेश गुरू हो महान और पूजा की सारी सामगरी की तयारी हो गई लकडी से लेकर घी और फल से लेकर फूल सब अपनी जगह पर रख दिया है बस एक बार आप ये पूजा सफल कर दीजे तो हम अपना ओनलाइन आप लॉंच कर सकते हैं तेरे मुँ में घी शक्कर एक बार वो आप खुल जाए तो बीच के बिचौलियों को कमिशन देने से बचेंगे और फिर मारूती 800 में घूमेंगे जहाब बात है गुरुदेव अब मसका मत लगा कलश लेके आवर्ना तरी पगार कट अभी देखता हूं युली जी धन्यवाद श्री क्रिष्ण गोविंद हरे मुरा रे ओ श्री क्रिष्ण गोविंद हरे मुरा रे किसी ने नहीं देखा तो नहीं हमको नहीं बच गए किसी ने नहीं देखा देख लिया और खायल भी हो चुका हूँ स्वाहा हो गया केदारी ये केदारी धरम ब्रश्ट हो गया ये बेवडों की तरह ये से जूम क्यों है ये पंडित का काम अब बुझ से नहीं होगा होगा आवश्य होगा पापी केदारी है है ऐसा होट त्रिष्य देखा कि मेरे कलेजे में ठंडक पड़ गई नहीं करताव्य पेध्यान दो पूजा में मन लगाओ चलो भूल से ही सही ये सुन्दर फूल भी तो उसी की देन है यह क्या रहे है गुरुदेव एक लगु शंका है लगी है क्या नारी सुन्दरता पाप है या फिर पुन्य है पाप पुन्य से भी उपर है ब्रमचारी से क्यों पूछ रहा है आप लगते नहीं है लेकिन अंदर से बहुत रंग भी रंगी है इस विशह में पड़ेगा तो कुम भी अपना ही समझो नमस्ति पंडित जी नमस्कार जी पुजा शुरू करने की अनुमति दीजिए शुरू करो मैं तो बस पुजा में जुड़ने आया हूँ अगर आपकी अनुमति हो तो परिवार के सभी सदस्य बैट जाएं होम शुरू होने से पहले ही प्रशाद उपर वाला महर्बान तो मैं पहलवान यार जरा वो भूसा देना आइना देना अरे देना ये स्टील प्लेट से काम चला लो जर्वतिका है चलिए जजमान दद्दू होम हवन की तयारी हो गई किसके हाथों पुजा शुरू करवाएंगे मेरी पोटी ये शुपकार करेगी बेटा रेनुका दादा जी आ गई तू अरे पंडित जी कही है ये मेरी पोती है माबाप गुजर चुके है इसके जीवन में कभी भी कोई परेशानी ना आये इसलिए ये हवन रखाया है बहुत अच्छे अगले नौ दिनों तक प्रार्थना पूजा पाठ होम हवन अराधना जपजाप सब कुछ इसके कल्यान के लिए करूंगा बालिक है अगनी प्रज्वलित करो ओम साना भवतू साना भुनतू सावीर्यम करवा वहाई तेजस्विना वधीतमस्तुमा विद्विशा वहाई ओम शान्ति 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 है यजमान पहला अध्याय समाप थो चुका है नाश्ता पानी की विवस्था कर दीजिए अब भी साथ चलीन खाना भी खाना है थोड़ा ही देना थोड़ा सा प्रसाद मेरी भी जोली में आप तो दुनिया को बाढ़ते हैं पंडिची और आप मुझसे मांग रहे हैं हम बाढ लीजिए नाम सुनने के लिए कान तरस रहे हैं देवया भारती अप तो अप तो आईला मुल्गी पटली है पैर में बिच्छया नहीं गले में मंगल सूत्र नहीं यानि मेरे लिए खुला आमंत्रण है अब तुम्हां ठीक है बगवान तुम्हें उसमें काम्याभी तो मेरे सामनें खड़ी है जैसी आपके आगया वाट आप्टास्टिक हिंदिन ट्रदिशन पंडित लुक्पूजा कि इच्छा नहीं है एसा है जैसे साप्शाथ भगवान घठ फर उत पर उतर रह हैं नमस्ते नमस्ते माडम नमस्ते आपसे नीजी वारता आप करना था. करिये ना? येस! हमने आपको निर्वस्तर देख भाएं मॉन खाई की निर्वाई! रहे नि नि आपको न हें, आपको नहीं मेरे कामसिन काएगो टेख लेटा तुम्हें मर चाहती इनने देखा, क्या, कुछ निर्वस्तर का मतलब, सिंपल है, विदाउट क्लोट्स के, कैसे देखा, कब देखा, और क्यू देखा, हम जो भी कहेंगे, सच कहेंगे, सच के सिवाए कुछ नहीं कहेंगे, उस दिन की बात है, जब मेरे गुरु ने, मुझे कलश लाने के लिए, और मुझे कहीं से, अचानक पासचात्य संगीत की द्वनी सुनाई देने लगी, सीरियल के एपिसोड के पार्ट्स में मत बताओ, ये कोई सीरियल का एपिसोड नहीं है, मैंने तो पूरी फिल्म देख ली, आंखे त्रिप्त हो गई, इसकी तो पूरी डीटेल में बता, मु क्यों नहीं समझाता, मतलब जब गुरू ग्रह मेरी कुंडली के गुडलक स्थान में बैठा और शुक्र ग्रह सुक्स्थान में, ठीक उसी दिन भाग्य के दर्वाजे हमेशा के लिए खुल गए, और क्या कहूं, इसी वचह से वो शुब घड़ी आई जिसमें मुझे, मु यह बात किसी और को तो नहीं बता सकता ना, इसलिए आपको बताया है, इतना क्रोध किस लिए, तेरे पैर दो के प्यूँ, क्या चाते तो, देखिए घर में पूजा पाट चल रहा है, हवन जलाना चाहिए ना कि दिल, वैसे भी आपका नृत्य देखकर दिल करता है, मैं भ कभी बोर हुआ, तो आखे बंद करके आपका अनृत्य याद कर लूँगा, अपनी पकोस बंद कर और निकल यहां से निकल, अहा, काला तिल भी देख लियोगा, ये पंडित ठर की है, किसी और को भी बटा देगा, सही बोली, ए पंडित रुग में, जी देवी जी, जू दे Don't cry, baby, I think वो तुम्हारा चल कभी भी भी बूल पाईगा इसमें हजार से भी ज्यादा फिल्में हैं दादा जी साउट की फिल्में हैं, हिंदी फिल्में हैं और भी बहुत सारी फिल्में हैं इसमें गाने भी है इसमें आपकी बच्पन की भी फोटो है और ये शादी की फोटो इसमें हमारा पूरा परिवार बंद है दादा जी इसमें हम सेल्फी फोटो के साथ सेल्फी विडियो भी ले सकते हैं बताईजी आपका । कौन है बताईजी मेरी फेवरेट तो तुम्हारी दादी थी मेरे साथ साथ साल बिता के आज मुझे अकेला छोड़कर चली गई बेटी रेनुका मेरी एक इच्छा है जो तुम्हें पूरी करनी है और वो कौन सी है बताइए मैं उसे पूरा करूंगी कोई बड़ी इच्छा नहीं है तुम्हारी दादी की अस्थिया मैंने काशी में विस कुकर को मेरी शादी करवानी है और में बच्चों गोद में खिलाना है और फिर उनकी शाधी करा ते ह­वत्त रग दी चलो चलो चलकर खानक ऑब ओसे अरे केदारी अदेश गुरू जु शाही करवा रहारा ह। गुरूज है वा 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 व अैसी पूजा जो ना क्या लड़की है कमर जैसा मुखडा डाली जैसी कमर इसकी काया का कायल हो गया हूँ यजमान हवन का दूसरा दिन भी समाप्त हो गया खाना लाओ सपने मद देखो तुम दोनों को आख नहीं मारी मुझे आख मारी गुरुदेव दक्षिणा में कुछ और लेने लगे हो क्या पहले दिन से उसका हवन कर रहा हूँ सब समेट कर मेरी साइकल पे लटका दो मैं दक्षिणा लेकर आता हूँ सब कुछ मेरी साइकल के हैंडल पर लटका दे ना कर्म पर रहां दो फल मैं खालूंगा इसे कहते हैं पसीने की कमाई गुरुदेव तॉलिय से पसीना पोच लेजिए अनर्थ हो गया अरे गुरुदेव गुरुदेव उस टौवल को हाथ मत लगा है क्या हुआ के दारी पत नहीं है क्यों इस टावल में क्या काटे लगे हुए हैं आप समझे नहीं इसमें मैंने बुद्वार को शाम साथ चार चार अपना मों बंद रखिए मैडम जी यह हमारे गुरु है मैं इंसे कुछ नहीं चुपा सकता मैंने कहाना चुपका है अरे यह अपने शिश्यों और किसी से कुछ नहीं गएंगे काउंसा अरे अरे पंड़त समाल के अरे चावल की बोरी बेचारे को धक्का क्यों मारा अपने तो मुझे बचा लिया वर ना पता नहीं मैं कहां जाकर टकरा जाता दादा जी फोटो में तो नत्थुलाल जैसी मुझे और अब सब साफ अच्छा वो बात यह है कि मेरी पोती जब छोटी थी उसे प्यार करते वक्त मेरी मुझे चुपती थी तो उसने जित करके मेरी मुझे साफ करवा दी कितना खयाले पोती का दद्दू अच्छा एक बात अब होता जब गुरुजी की शादी होती है इनका ग्रहदोश दूर करने के लिए कई यागी किये पर कोई राजी ही नहीं हुई अब तक किसी के साथ कुणली मिल नहीं पाई यह हो महवन पूरा होने तक कोई ज़रूर मिल जाएगी हां में बाद में देखती हूँ हां में दोनों तरफ यग्य बराबर चल रहा है यजमान अब हम प्रस्थान करेंगे मुझे विवाह के लिए आशिरवाद दीजिए कल्यान हो जल्दी से तुम्हारी शादी हो तूने क्यों लिया वापस कर रहा था चलते हैं कितना मीठा और सीला मैं मैं इसी गलिद इंडिया अप पंडित जी ये शाष्टांग नमसकार कैसे करते हैं मुझे करके दिखाईये ना और वो राजी हो जाएगा जैसे ही वो डेमो देने के लिए जमीन पे लेटेगा तुम सौकी स्पीट से भागते वे आना और अपना सौकी लगवादर पीट पर डाल देना अई गारेट उसक यह चाहते हैं यह काम करना है यह बताएए शाष्टांग नमसकार कैसे अबहुत आसान है कि दिखाता हो सबसे पहले घुटने के बल बैठ जा और जुप जा मैं समझे confrontation करे बताएटYour अरे शास्टांग नमस्कर तो बहुत आसान है, मैं करके दिखाता हो, ऐसा लेटने का, और फिर आग बंद करके, गने जी को याद करके बोलने का, पूरा दम लगा के, कॉस्टांग नमस्कर, यह रोड बोलक को चला रहे, गल्टी तो होगी न, हाथी के बच्चे को घर में रखोगे तो यह होगा न, यह डाइसा खीलों की हाथी जब पाँ उठाती है न, तो आद में उठता रही उठ जाता है, सौरी बोला न, चुहे के चकर में चुछूंदर तुम तो चीक हो न, हाथी वाला दूद भी पिला दे, कमजोर लग रही है, सारा दूबे, चल, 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 दस साल बाद यहां आया हो विटा, इन हरे भरे खेतों को देखने को आखे तरस गई थी, अब तो मैं आ गही होना दादा जी, आपको रोज यहां हरे कौन है यह लोग पंडित यहां कोई सत्य नारायन की पूजा नहीं हो रही है चल निकल तू जानता नहीं मैं उस विश्नु की पूजा करता हूं जिसने राक्षसों का वद्ध करने के लिए दस अवतार लिये थे ना इस धर्ती पर कोई बाप करूँगा ना तुम जैसों को करने दूगा अरे बापने हिंसा अरे केदारनात यहां तो मार काट मची हुई है दद्दू के नाम की लकडी जली तो दक्षणा गई दद्दू यह तो आपके अपने खेट है किसान कसाई कैसे बन गए देखो ना गुर्देफ रोकिये उन्हें एक आहिंसावादी ब्राह्मन अकेले दस ब्रह्माराक्षसों का शामना कैसे करेंगा है अएए हैंए आएएए आगे बताना तुम्हारे घर में पूजा पांड फ्री करूँगा एक ब्रामन को मारना पाप रहे प्रक्षा करो प्रभू प्रक्थे ठाप्स deal प्रामन को प्रक्षा अगे अग्या पांड प्रक्षा CP हुआ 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 हु है है बाइ फूँ रहकर आग भी दा मेरी पोती पर किस ने हमला करवाया मुझे उसका नाम बताओ कोई जवाब क्यों नहीं दे रहा क्या तुम में से कोई है आप खामखा परिफान हो रहे हैं फफुर जी वो फक्ता है वो जेवर लूटने आये हो वो चोरी करने के लिए नहीं आये थे उन्होंने रेनु को मारने की कोशिश की थी आज ही इसे अमेरिका वापस भेज देना चाहिए पिता जी इसी के लिए तो पूजा रखी है खत्म होने से पहले नहीं भेज सकते ससुर जी आप चिंता ना करें वो जो भी है उस कायर को ढूड निकालूँगा आप इतमिरान रखें तुम्हारा यह अहसान मैं कैसे चुका पाऊंगा आप बिल्कुल मत घबराईए दादाजी जिस किसी ने ये नीच हरकत की है आपकी कसम खाता हूँ उसे ढून कर आपके सामने लाँगा मुझ पे भरोसा रखिए हाई डाड फॉट क्या गया है रेनुका को मारने के लिए तुने गुंड़ा क्यो भेजे डाड प्लीज मेरी बात सुनिए जब उसने शादी से इंकार कर दिया तो और क्या करता मैं उसके लिए जाकर लड़कर ढूनता मैं गलत नहीं हूँ चुप चुप रहा तू मेरी बात फोन अगर गुंड़े भेज के उफे मरवादिया तो फम जो खेव खतम उफ की फारी प्रापटी फीधे ट्रफ्ट में चली जाएगी फोने का अंड़ा देने वाली मुर्गी को काटा नहीं करते अगर किफी तरह तू उफे फादी कर ले तो अकेला करोडों की जादात का मालिक बन जाएगा और अगर वो राजी नहीं हुई रेनुका अनात है उफ का बुढ़े के लावा कोई नहीं तू अपने बात को अच्छी तरह जानता है बेटा पफ थोड़ा फबर कर वही वक्त आने दे बेटा रेनुका को मैं तेरी दुल्हन बना के रहूंगा देखता जा आजा बेटी आज तरह बड्डे है ना वहले दादाजी को चोक्लेट खिला सुद्ध टरह इसे अशिरवाद दो जो Alma त्म्हार lige तुम्हारे जीवन में सबकुछ मंगल माई हो तुम्हारे जीवन में सब कुछ मंगलमाई हो तुम सौसाल जीओ मैं तुम मर गया पैर में काटा चुप गया क्या मैं कह रहा था तुम जीवन में प्रगति करो तुम्हारा सब अच्छा और भला हो तुम्हारा सब अच्छा और भला हो तुम्हारा सब अच्छा और भला हो त पढ़ो आगे बढ़ो आरोग्यमान भव आयुष्वान भव उसके जैसी पूजा हो रही है मेरे लिए भी वैसी करवाओ ना मा नहीं बेटा हम नहीं करा सकते वह तो पैसे वाले लोग है तुम जाकर चौकलेट लिया हो तुम्हारा जीवन हमेशा संतोष मैं हो अज मेरा भी इसके जैसा मुझे भी आशिवाद देखो हुई या क्या कर रही है चलवागया से जा अरे इसा क्यों किया तुम्हारा बीच में बढ़िये नावकराणी की बेटी मेरी बेटी से बराबरी करेई अच्छे मैंने मना किया था तरा पर क्यों गरे वहां पर पर नुग यहां प लिए अच्छाम परफ और मेरी तरफ देखो हुम्हारे जीवन में सब कुछ मंगल मैं हो तुम्हे हमारी उमर लग जाए और तुम सौ साल जी हो तुम्हे दन बुद्धि और समरिधि सब कुछ प्राप्त हो तुम्हारे आशिरवाद देने से असाओ कि तुमारे अशिर्व यजमान आज इस शुभा उसर पर इस घर में भगवान श्री दिवास का विवाह संपन्न हो चुका है जल्दी ही आपकी लाडली पोती को भी भगवान जैसे ही गुणवाला सुशील सुन्दर वर मिलेगा सबका तल्यान हो आहा प्रभू आगे सबके लिए उत्तम भोजन का प्रवंध हो गया पूजा कराते हो तो भगवान से डाइरेक कॉंटेक हो जाता है गरीब के घर पे पूजा कराओगे तो खुशी होगी यह तो मेरा सोभाग है अभी आपने भी देखा ना उसने मुझे आख मारी तो इसका क्या अर्थ है इसका एक ही अर्थ है वो मुझसे प्रेम करने लगी है यानि तुम्हारा प्रेम प्रक्रण चालूए अरे दो टके के पंडित कृष्ण लीला की कथा पढ़के तुने मन ही मन में खुद की रास ल पतनी आप मारी बकूडी अर्थ है कुआरे का दिल तोड़ एक दिन नरग जायेगी थेर दीले आटर ने पुझारी का दर्म भष्टर दिया थ़्या थेर्म ब्रस्टर दिया अर्थ है पंदेची क्या आप मुझे ठूणते में यहाँ है वो मैं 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 प्रसाद देने आया था क्या आप मुझ से कुछ कहना चाहते हैं पर डर की वजह से आपकी हिम्मत नहीं हो रही यहाँ वो बात मेरे मुझ से सुनने के लिए बेचेन हो रहे हैं मैंने सही कहा ना कल शाम को चार बच के 32 मिनट पे पूजा खत्म होने के बाद रोहिणी नक्षत्र के शुब मुहूरत में मैं इस प्रख्यात पंडित से कोई खास वारत अलाब करना चाहती हूं स्वाहा हो गया दूसरे दिन पूजा के बाद मैं घर में हर तरफ उसे ढूंडता फिर रहा था लेकिन वो मुझे कहीं नहीं दिखे और दादाजी की मृत्त्यू भी उसी दिन हुई मुझे पता चला कि रेनुका उसी रात अमेरिका चली गई थी और उसी को ढूंडने के लिए मैं यहां चला आया यानि तू उन गुंडों से डरके अमेरिका नहीं आया दौगी की तरह उसे सूंगते हुए यहां आया तो वो ताल पत्र का जोल भी तू नहीं किया दोनों प कर देते हैं ना चोटी सी गलती है माफ कर दो हाँ माफ कर देजिए प्लीज गुरुदेव अब कर रहे हो नमस्कार याजमान नमस्कार कान्या की तबिया ठीक तो है ना पंडित जी वो डायटिंग पे थी इसलिए चकर आ गए होंगे अब एकदम भली चंगी है दूले राजा आपके पिता जी कहा है एक बार मिलवाद हो जिंदा है ना स्वरगवासी हो जाएंगे पंडित माफ कीजिए आपके पिता कहीं दिखाई नहीं दिये तो हमारे गुरु के मन में जो शंका आई वो उन्होंने बोल दिए गुरुजी को दस साल आगे का दिखता है मेरे डैड इंडिया में उन पंडितों का सरकाट के सीधे अमेरिका के फ्लाइट में बैट जाएंगा पंड क्योंका महूरत निकाल रहा हूँ मुझे रेनुका तक पहुंच नहीं होगा उससे पहले तो तू सवर्क पहुंच जाएगा कुछ भी हो जाए उससे बात करके रहूंगा श्रीमान जी दोनों की लगन पत्री पढ़ना शुरू करो हूँ हाँ चालू करो हाइड हाँ विक्ई कैफि हो तुम अमेरिका कैफा है अमेरिका इस ग्रेट डैड वो पंडित मिले क्या है नहीं अब तो फै मार के ही अमेरिका आउंगा उसकी कटी मुंडी को वाटसेप डीपी लगा नँ फिर मुंडी नहीं फारे अंग का डालूगा अच्छा मेरे लाल मुझे बफ ये बताओ फादी की तयारी कैफी चल रही है बस डाइड मोरत निकलने ही जा रहा है पंडित यह ही बैठे है वेरे गड़ उफे फोन दो जरा कुछ बात करनी है ठीक है चालू रखे मेरी डाइड बात करना चाहते आपसे ये मरो आएगा ऐसी फोन पे नहीं सामने बैठकर फेस-टू-फेस होती है डाइड वीडियो कॉल पर ही है वीडियो पे बात करना मेरी आदत नहीं है विकी पंडित वे बात करा पंडित जी लीजिए बात कीजे नहीं हम पहली बार बात कर रहे हैं इंडिया में सब कुशलमंगल है ना सहर मुझे देखके खुश हो रहे हैं यजमान आपकी तबियत कुछ ठीक नहीं लग रही गुस्सा भगाओं हवन क्यों नहीं करवाते आपकी आत्मा को शंती मिल जाएगी तेरी अर्थी पे कोईला मैं चलाओंगा तुम्हारे क्रिया करम का कार्यकरम ये बद्री नाथ पं तेरे को मैं यहां ढून ढून के थग गया और तू वहां ट्रम के पाफ बैठा है जी आपके बेटे की शादी का महूरत निकालने आये हैं चल्दी निकालने क्योंकि अब तेरी मौत का महूरत निकलेगा फवेरे की फ्लाइट फे आ रहा हूँ अमेरिका पहुट के तुम फब को काट डालूगा हम गाजर मूली हैं जो ऐसे ही काट देगा धमकी देना आसान है हिम्मत है तो सामने आजा आ रहा हूँ बे आ तो सही तेरा अंतिम संसकार कर दूँगा तू खताम पहली फ्लाइट प फोन से बाहर आ जाएगा सर बच्चे की बात का बुरा मत मानिये आप आराम से आईए तुम लोगों को एफी मात मारूंगा यम्राज भी काम जाएगा उसे आने दीजे गुरुजी उसका श्राद मैं करूंगा आजा पंडित फोन मेरे बेटे को दे जल्दी फोन दे उफे पंडी जी बात हो गई केदारी आप क्या करें बात करते करते खुल जाएगी फोल फट जाएगा डोल आप कहा है पंडे जी गुरुजी अब बिल्कुल टेंशन मत लीजे आप इससे बात करने के आक्टिंग करते रहें और उसे फोन देते वक्त नीचे गिरा दीजे चले ज फुला पंडित विक को फोन दे बेटा तुमारे डाडी कितने मीठे बोल बोलते हैं तू तो गया पंडित विकी विकी फिसल गया हाथ में तेल लगा था कोई बात नहीं पंडित जी आई आई शादी की बात करते हैं सुनो तुम्हें जल्दी से काम करना होगा कौन सा काम इंडिया से कोई भी कॉल यहां किसी के भी फोन पे नहीं आना चाहिए तुम दोनों सबके फोन ले लो और इंडिया के चितने भी नंबर ब्लॉक कर दो चली विकी विकी तू तो गया पंडित लोग हैस्ट से जाएंग लोल मैंड की विक्तर देखके देता हूं आरे वह क्या भाई अचारों पंडीत अमेरिका में है विकी का फोन फिच वाफ है वीरु का फोन लगाओ जल्दी हाहा यह फोन लग नहीं रहा है mucho y zero है बांगा अट जल्दी लगा के बिगांगा मेरा का फोन भी बंदा रहा है ये कैफे हो फकता है अब ही क्या भी अमेरिका के टिकेट बुक करवाओ इस मार्च की इकत्तीस तारीक को वैशाख मास की द्वितिय तिथी को जब चंद्रपुष्ण अक्षत्र में और गुरू विशब राशी में गोचर करेंगे श्री सुब्रमन्यम जी के सुपुत्र चिरंजीव विक्रम उर्फ विकी का श्री देव कुमार अधित्यराव और श्रीमती विजया लक्ष्मी देवी की सुपुत्री कि चिरंजीव सोभाग्य कांख्षणी रेनुका देवी के साथ विवाहतय किया जाता है शुभंभवतु सबसे शुभ महूरत है ये इस साल का देखिए मेरा महूरत निकला जा रहा है अगर आग्या हो तो मैं भौजन कर लूँ ठीक है पंडिची आओ सब केदारी तुम पागिल हो गयों क्या यहां अमेरिका क्यों आगे तुम उस दिन मुझसे कुछ कहने वाली थी न वही सुनने के लिए अमेरिका आया हूँ तुमने बहुत अच्छे से पूजा करवाई थी बस उसके लिए थैंक्स बोलना था नहीं बात कुछ और ही है नहीं मैं सच बोल रही हूं तुम जूर बोल रही है तो फिर सच क्या है कि तुम मुझसे प्यार कर दिया क्या प्यार और तुमसे इंडिया में मेरी मुलाकात तुमसे सिर्फ साथ दिनों के लिए हुई थी और तुम्हें लगने लगा कि मुझे तुमसे साथ जन्मों का प्यार हो गया मैं जानती हो कि दादाजी तुम्हें पसंद करते थे पर यह मतलम नहीं कि मुझे प्यार हो गया मेरे हासी मजाग को तुमने प्यार समझ लिया यकीन नहीं होता तुम्हें यकीन होना हो कोई फर्क नहीं पड़ता और ना ही मैं तुम्हें यकीन दिलाना चाहती हूं प्रीज यहां से चले जो आप जानते हैं मैं पीता नहीं हो गुरुजी अब यह सोम्रस नहीं है ब्लैक कॉफी है पता है हमारे जमाने में लोग देवदास बनते थे आज की जनरेशन को मल्टी सिम चाहिए एक एक स्पैर तो दूसरा एक्टिव करीना ने तो करिश्मा करिश्मा ने तो रवीना रवीन तो जरीना कुस में कै बटा कन्याय चल है दुख इस बात का नहीं कि रेनुका को मुझसे प्यार नहीं लेकिन वो इस वक्तरे में उसकी मर्जी के खिलाव उसे शादी के लिए मजबूर किया रहा है तो बिल्कुल सई कह रहा हूं रेनुका कृष्टन को बहुत प्यार करती ए तु चुपकर, चलती ट्रेन में चड़ना तो ठीक है, तू तो औरते प्लेन में चड़ रही है, मैं जूट नहीं बोल रही है, सब सच है, मैंनके सार की कसम खाती है, जुपकर, बरी जवानी में मारना चाहती है, मुझे, वैसे ही इस चान को ग्रहन लगा हुआ है, क्रिष् मैंने कभी टाली है वाला, बोलो क्या बात है, असल में मुझे किसी से प्यार हो गया है दादाजी, अरे वा, कौन है वो लकी, उसका नम केदारनाथ है, केदारी, वो पंडेत, अरे तो फिर लकी वो कहा हुआ, लकी तो तुम हो, अगर फादी ही करनी है, तो मेरा बेटा है करोणों की प्रोपर्टी अवन करने वाले पंडित के हावाले करोगे और हम लोग मंजीरे बजाएंगे, खाल खीच लूगा तेरी, कि फादी मेरे बेटे फेही होगी, मैं पहले भी ये बात कह चुकी हूँ, मैं उससे शादी नहीं करूँगी, तुम लोगों पर हमला करव सुनिये ना कुट्तो को गी हजम नहीं होता, गी को खिचडी में ही रखो, रेनुका की शादी इनके बेटे विक्की से करा दो, आप गुरुजी हो, मेरे गुरुजी, और आपकी बेटी मेरी क्लाइंट हुई के नहीं, पर इसकी फीज नहीं लूँगा, एग्रिमेंट साइ दूभी ले, फब के फामने चुप रहता हूँ, तो मुझे राम समझ लिया, रावण हूँ मैं, मार डालूँगा फब को, दादाजी, आज के बाद इस घर में, फिर मेरा हुकम चलेगा, उफ पंदित का फरकाट डालूँगा, बै, दादा कुटी रहने दो, बहुत खर्चा हो जाता है, अगर उस पंदित को जरावी नुक्सन पहुचाया, तो कोट में, जजज साब केस की तारिक पे तारिक पे तारिक निकालेंगे, और अगर चालू पुझा को बीच में रोक दिया, तो मीडिया वाले, इसे उच्छाल कर, एक से दूसरे की तिसरी बना देंगे, और उसके बाद मैं कोट पहन कर, कोट के चक्कर लगाते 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 थक जाओंगा, इसलिए होम हवन हो जाने दीजिए, फिर उस पंदित के प्रेम ग्रंथ के पन्नो को, ये वकिल चने वाले को बेचेगा, आया समझ में, तादा जी उस इंसल्ट को याद करके रोते रहे, और उस दुख में हवन के समय उनको हांट अटैक आ गया, और उस दिन की बाद मुझे और रेनुका को एक कमरे के अंदर कैद रखा गया, यानि की उस दिन दादा जी हवन के धुए के कारण नहीं मरें, अपने दामाद के इतना सब होने के बाद भी रेनुका विकी से शादी क्यों कर रही है, तादा जी के अस्थियों के लिए आर आई पी, रिप, एटले के रेस्ट इन पीस, गुरु जी बहुत अच्छे थे, मैं उन्हें सच्चे मन से श्रदा नजली देता हूं, दादा जी चाहते थी कि उनकी अस्थियां काशी में विसर्जित हो, यह उनकी अंति मिख्छा थी, तभी उनकी आत्मा को शांती मिले परी की जान तोते में कैद वाली कहानी सुनी है, वैसे ही इस परी की जान इसमें कैदे, राजा कैच राजा, यह अस्ति फोरण विकी के पास अमेरिका भेजो, कारगो से भेजो, यह सब क्या है, यह गलत है, आवाज नीचे, अगर अपने दादा की आत्मा को मुक्ति दिलाना चाहती हो, तो पहले मेरी एक बात माननी होगी, यह क्या है, प्रेणुका, हिसाब एकदम साफ साफ कहता हूँ, समझ में आइस के लिए गुजराती में, विकी साते लगन कर अस्तिनी लोटी तारी, वह जैसे ही फेरे होंगे, यहां अस्ति दे देंगे, फिर सिद्धा काशी, मैं ही शादी नहीं करूंगी, तो ठीक है, इन अस्तियों को काशी में नहीं, गटर में काशी करेंगी, यह सबर्दस्ति है, फादी तो अब हो के रहेगी, खौच्च को इस दस्तियों के लिए, जह उना पायारा हूँ, यह जाना पर दादा जे हो सकती है, पर रेनुका के लिए वो दादाजी की आखरी क्वाहिश है, और उस खवाहिश के लिए ऑपनी इच्छा का गला गोटने के लिए तयार है ये बात रेनुका की अच्छा हुआ दिखाती है पर यह दिखाती है यह विक्की अच्छा हैं मुझे इस बात का ड़र है कि शादी होने केthinkingा का महुत शिंदा रहतें कभी नहीं होगा आट से रेनुका की सुरक्षा मेरी की जिम्मेदारी सुरक्षा की बात ऐसे कर रहा है जैसे एलाइसी एजेंट है वहां हमारी बहुत इंडिया से अमरिका के लिए उडान भर चुकी है हलो कौन है रोस्तिस के सामने धक्का मार रहा है सौरी तो बोल के जाना है इंडिया में तुम लोग पंडित का काम करते हो ना नहीं सर नाहीं का काम करते हैं आपके बाल काट दूं क्या है सर सर आपका सामान जा रहा है मरने वाले को पासपोर्ट की क्या ज़रूत है उपर इंट्री फ्री है इंडिया फे तुम्हें मारने का मुहरत निकलवा के आया हूँ पहले अपनी भाशा साफ कर कोई सांको फा बोलता है क्या फुदर जा फुदर जा चल उधर जा कैण गदार नाथ आलने कोई दो एृ किडर नाथ आ यही लिए लिए है यह लिव ए लीए यह लिए यह लिए यह लुगा तरी छोड़ुम्हे तुझे देख लेंगे छिट चोड़ा पिटेख तक्यू थैंक यूँ थैंक यू मेरी शादी मे तुम्हें जरूर आना है एक एक करके आपकी शादी की सारी तयारिया कर ली गुड देखिए अपने इस चेले की एक खास खुबी बतानी थी मुझे लज्जा रही है और मुझे नहीं आ रही है मुझे बोलने दे दुले राजा इसने जिस किसी जोड़े के कपड़े अपने हाथों से सिले हैं उनकी शादी शुदा जिन्दगी में जगड़े लफड़े कभी नहीं हुए है इसमें मेरा कमिशन नहीं है लेकिन आप अपनी शादी का जोड़ा इसी सिलवाए ओके विद्ध्या क्यों बलाया मुझे? दुलाहन के सारे जोड़े केडारनाथी तेयार करेगा और वो बोड़ी का नाप लेगा हा? हाँ मेरी बोड़ी का नाप अरे तेरा नही रे मोटी मैं रेनुका की बात कर रहा हूँ है पंदजी आए मेरे पीछे-पीछे आईए मेरे बेडरुम में क्यू आ गया? विक्की ने देखा तो मार देगा उस विक्की ने भीज़ है तुमारे पास इस पंडित का उसने कहा इस पंडित का हाथ बहुत लगी है इसले ही तुमारा मेशरमेंट लेगा और तो और तुमाहे शादी की ड्रेस भी यही बनाएगा पंडित जी मैं बस टान हो जाती है तुम अपने काम के लो मेशरमेंट लेना रेनु का समझा करो मैंने तुमसे दूर जाने को कहा और तुम हो की मेरे करीब आते जा रहे हो सौरी रेनु का तुम्हें परिशान करने का मेरा कोई इरादा नहीं है मैं जानता हूँ यह शादी तुम्हारी मरजी के खिलाफ हो रही है दादाजी के अस्तियों के बदले उन लोगों ने तुम पे शादी के लिए दबाव डाला ही ये भी मैं जानता हूँ चाहे तुम मुझसे प्यार करो या ना करो तुम यहां खत्रे में हो और मैं चला जाओ ऐसा नहीं हो सकता चाहे जो हो जाए मैं दादा जी की अस्थियां तुम तक पहुचा कर ही रहोंगा फिर वो अस्थियां काशी में विसर जित करके मैं चला जाओंगा तुम्हें कभी नहीं मिलूँगा I love you मैं बार वेच करी हूं हम विकी के घर जाकर उसे पट्टी पढ़ाएंगे कि घर में अस्थियां रखना शादी के लिए अशुब हो सकता है ये सुनकर वो टेंशन में आ जाएगा और हमसे उपाय पूछेगा अस्थियों के शुद्धी करन के लिए पूजा करने की बात करेगा वो अस्थियां हमें देने पर मजबूर हो जाएगा हम अस्थियों को घर के बाहर सूर्यदेव के सामने लाने का नाटक करेंगे और वहीं अपनी चाल चलेंगे फिरंग्यों के रंढग में रंगा हुआ है तो क्या वो भारती अंधविश्वास पे विश्वास करेगा उसे विश्वास दिलाना हमारा काम है चलो काम पे लगते हैं दूले राजा आपकी शादी में कोई विग्ण ना आए इसलिए माइनर पूजा रखी थी आर्ति लीजिए अबे ओ पंडित अनर्थ हो गया मंगल सूतर पहनाने वाला हाथ तो जल गया यानि इस घर में कुछ तो अशुब है वैसे तो यहां रहने वाले सारे लोग मनूस है लेकिन यह उनसे भी बड़ी पनौती है उस दिन सगाई की वक्त लड़की बेहोश हो गई थी आज लड़के का हाथ जल गया है इसके पीछे कोई राज है आप ही हल बताईए गुरुजी इसे बकड़ो दिलाना मथा वरना बागे जल जाएगा अशुभा यह नमहां ब्लैक मैजिक आए नमहां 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 देशी टोटका है नमहां लाइद ब्लैक मैजिक इस घर में कोई पापी शक्ती है घर में कोई बहुत बड़ा जोल है I mean दोश है दोश है क्या मतलब यो तो पूरी दुनिया है पर आपके घर में सुपर डूपर जोल वाला दोश है इसे प्राउलेम है इसे है वो के चूरन का डबाई जो घर में रखा हुआ है पेट में गुडगुडवी दो चुटकी खा लिया अकल भेज के आए हो क्या अस्थिया तो है अलकी कैसे हो सकती है वो कोई चाट मसाला नहीं है अस्थिया है खाने पर नमक की तरह चुड़क कर खाएगा क्या शादी भूल यह शादी अब मेरा बाप भी नहीं करा सकता है अगर अस्थिया निकाल दे तो सब ठेक हो जाएगा एक लपड मारू क्या खीच के अगर अस्थियों को पडूसी के पास रख दो तो पडूसी के बाप की अस्थिया है ना घर में रख सकते हैं ना बाहर तो फिर कहां रखें जाओ उन्हें शम्शान में रख्याओ जो हमारे लिए कोईनूर के हेरे जैसे कीमती है दोली की जगा अर्थी उठानी है शुद्धी करण करना होगा दक्षणा डबल बरना भड़ में जाओ पैसे की परवा नहीं है आप हल बताएए पहले अस्थियां घर के बाहर निकालो पर बताओंगा अरे जी गुरुदेव कलाश को सूर्य की तरफ करो ये लीजिए अकात प्याजाता हूँ अरे ये वाजू है लेकर भाग रहा है पकड़ा उसे सिक्यारिटे गेट हैं बोईस कैच हिम यस पार सुन्दरी उसे छोड़ दे मुझे उठा ले रुक चाओ नहीं रुकूंगा स्टाप नहीं होता आप ज्या करेगी अरे और एक छेट कर दिया चल जल्दी चल इडियर्ट्स पंडित को कलश देकर बहुत बड़ी कलती की शमा कीजिए हमारी वज़े से आपको बड़ा कश्ट हुआ वैसे चोर को कलश चुरा के क्या मिलेगा उसे लगा होगा कि सोने का कलश है इसलिए उठा लिया बॉस ये रही अस्थियां पर वो लोग भाग गए बॉस सुनले पंडित अस्थियों की वज़ा से भले ही मेरा बैडदक आये लेकिन अस्थियां घर में ही रहेंगी दोबारा इसे बाहर निकालने के लिए मत बोलना अगर घर से अस्थियां निकालने की बात की तो तेरी आत्मा शरीर से निकाल जाल निकल अधि अधिए अधिन के बन डिक वज़ें नेरा होँ पूछ रहा है ये पैम की वज़े से अधाल को राह है अरे मैंने यसे नहीं मारा दॉक्टर और मैं गोली ओली नहीं मारता हूं यह भी रहता है ज़्टर एए डॉक्टर कुछ करना यार आम थिंकिंग वह थिंकिंग दो सम्धिंग इनका बाष टिशु कैया मतलब टिशु पेपर नहीं मतलब मसल मसल डामेज मसल गोली निखा लेहां अ आई मीन ठंदूरी गोष्ट नो मान सहार हम लोग घास फूस खाते हैं और कुछ नहीं शुद्ध देशी नो कुकुडुकु मैं ओ माइगाड तुम लोग चिकन तो नहीं खाते हैं पर मेरा भीजा खा रहा है इसका ओपरेशन करना पड़ेगा असन का नो ओपरेशन हम पंडि गुरुदिव अब कैसा है वो डॉक्टर ने काया कि स्टेनले स्टील की प्लेट लगा कर ठीक कर देगा उसको प्लेट लग गई कहीं हम लगों को कढई न लग जाए हम पंडित अखिर क्या करेंगे पंडित सच्छा बाबा बंगाली बन जाते तो काला जादू करके सब ठी नहीं गुरुजी दोबारा कलश चुराएंगे तो उन्हें जरूर हम पर शक हो जाएगा असली कलश के बजाए डूपलिकेट कलश रखना यही होगी हमारी अगली चाल डूपलिकेट अस्थियों का डबल रूल गुरुजी यह डूपलिकेट कलश है हम इसे उनके घर में र स्पाइसी है अब जली चली निकल पड़ी इतनी सेक्रेट के बाद वो अंदर के से आगा यही बात तो हम भी नहीं समझ पा रहे हैं नमस्कार जी हरी आली में तोता डूण रहे हो उस चोर की मैं शकल याद कर रहा हूं उसका स्केज बनवाके उसे बाताल से डूण कर एक ग अब पूजा के सामान की लिस्स बता रहे हैं बताईये क्या-क्या मंगवाना है क्या हुआ पंडिजी बहुत परिशान लग रहे हो कुछ नहीं विक्रम जी बले ही शादी अमेरिका में क्यों नहों लेकिन भारतीय होने के नाते शादी पारंपरिक धंग से होनी चाहिए क्या बात हे रहिए रहे रहले है भागवान की मूर्थी है क्या-जो रोज देखना है जी जा-जी इसे दादाजी की याद आ रहिए पलीज एक बर एफ्लीज देखने दो, पलीज को आसकी यस माम इन्हीं शादी की शॉपिंग के लिए जाना है कैप का इंतिजाम कीजिए इसके अलावा जुपा आप माडम जी यह लिस्ट में देशी घी लिखवाना मैं भूल गया था हंजी 5 किरो लिखो जी एंब घंव करेंK एसा फील हुआ की कुछ गिरां मुझे ऐसा फील हुआ मैं आपके कि यता राख दिर अब प्यार में गिर जिरने वालों को गिरने का बहाणाओ चाहिए रिखाए रिक जी बताए क्या यह गिर नैं जी यह किल आपका नमबर दिए मैं बाद में बताता हूं वाट्सअप करके okay अरे गुरुजी चलो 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 okay चलो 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 आजा all the best thank you इसमें से कांदा पोहा की खुश्बू आ रही है कांदा पोहा आप कहां जा रही है मेरे शादी में किसकी शादी मेरी शादी हम कुछ समझे नहीं रहनुका रहनुका नहीं की कोई पैसंजर नो सर्फ रेल्वे स्टेशन यह अमरीका में फ्लाइट्स के टिकेट रेल्वे स्टेशन पे मिलते हैं अंकल हुआ उन्होंने फ्लाइट्स के टिकेट नहीं लिए गुरुजी पहले ट्रेन से लोस अंजली से सान फ्रांसेस को जाएंगे वो ज़रूर ट्रेन से सान फ्रांसेस को जाएंगे और देखना वहीं से इंडिया की फ्लाइट बुक करेंगे वहीं से हम इंडिया की फ्लाइट बुक करेंगे लेकिन उससे पहले रास्ते में ही हम उ तुम बिल्कुल मत गब रहो हम यहां से काशी जाएंगे तुम्हारे दादाजी की अस्थिया विसर्चत करने सुन रहे जब अमरिका में मन लगने लगा उस गढ़े विकी ने नाक में दम कर दिया सुरेखा और मेरी हस्त रेखाओं का संगम हो जाता तो में संगम में आड़े टॉन कॉर्लर सिटिंग सीट वो बुढे थर्की लोगों के लिए लगेश टेक किया लगेश टेक किया लिए इंडिया नाइजेरियन है टाइम पास के लिए बोलिंग इंगलेश राशेंट कार्ट से ग्रीन कड बनाया यह बचपन से कोमेडियन है बताओ वेर आर यू इनके दादादी छोटे मुटे आतमी नहीं थे मोहान पूरूस थे पपा दादो की कहानी सुनाओ ना आजादी से एक अवर पांच मिनिट बिफोर मोम बत्ती जल रही थी और अगर बत्ती सुलग रही थी तभी मेरी पड़ दादी की शाउटिंग हो वो किस लिए दादा ब इनकलाब के नारे लगा रहे थे पैदा होते ही मेरे दादा जी राष्ट्रिय गान के वक्त सेल्यूट ठोक ठोक कर क्राय करने लगे अरे इसमें कौन सी बड़ी बात है यह तो सभी करते हैं इनके दादा जी ने ना केजी पढ़ने की उमर में दोस्वी की परिक्सा दे दी डॉक्टर नहीं थे लेकिन क्या चीरा लगाते थे डॉक्टर नहीं थे चीरा लगाते थे फिर क्या मोची के तरह सीते थे इनके दादू बारिस के दिनों में खुले गाडन में चोत्री लगा के पोधों को पानी देते थे जब उनसे कोई पूछता था के चोत्री किस लिये तो कहते थे छोतरी नहीं पकड़ूंगा तो मैं बूदरी जाओंगा क्या दादा चरित मानस का बहुत पठन हो गया है कोई और बात करते हैं यह तो बिग्निंग ओफ दे एंड है मेरे दादा जी कॉलेज की लाइबरेरी में पत्तों का जमाउडा लगाते थे असली चैंपिय लड़कियों के दिल इनकी फ्लूट की तान पर थिरकते थे लेकिन उनकी शकल देखकर लड़कों ने सन्यास ले लिया इस बात से सेडनेस होकर मेरे दद्दू पानी कम कुए में कूद गए सेम कूए में एक लड़की पहले से कुदे ली थी अंदर इतनी कुदा कुदी विसुर पकापक, वो इतना पकाता थे के पूरी बिल्डिंग वाले पकपक के पक जाते थे, वो अंडे पनीर का पराठा बनाया, अंदर खोल के देखा तो पोटेटो था, पूछोगे नहीं अंदर पनीर वाइनॉट था, पूछेंगे फिर भी बताएगा ही, उस दिन भैसों बनाई आलू टिकी भी खा चुके हैं, जिसमें पोटेटो नहीं मिलता था, तो वो टोमेटो डालते थे, टोमेटो नहीं होता था, तो वो सोमेटो से बंगाते थे, अब को बहुत चाता था, जिंदगी में देखने पाया, सिरफ फोटो में देखा, अब तक बापने बनाओ यहाँ गाना सुना तो साइलेंट होगा फैमिली पैकेज में ट्रैवल कर रहे, तो फैमिली सूंग सूना, और पाम पाउट कटटटा key ते भालों अब गभार मजाएंगा मेडाशरी के ट्रेन जो त्यरा दादा उसमे सफ़र ने गाइख वह आसमान से कि रिए यहां खजूम्यांग थे खजूर अब जोड़े जोड़े बिंदी करता हूं तुम्हारे दादा के पारे एक शब्द नहीं बोला तो शब्दों में सुनो ना है कितना मुलता है थकता नहीं है क्या नहीं सुननी तेरी बगॉस मेरी वाइफ की तानी की स्टोरी सुना हूं तुम्हारे को पता है क्या उन्होंने भूठ से लड़ाए की ति उसके बाद वो पागल हो गए तो भूठ का अमला करो जाओ तो गाला तो सुन लो विक्की का फोन आ रहे क्या करो ये पंडित पूजा के वहाने चूना लगाये तुने रेनुका को लेकर भाग गया उस बुढ़े के साथ सा तेरी अस्थियां यहीं गटर में विसर्जित करूँगा तु गया पंडित जेम्स I'll take this हएंग कर दो कर दो प्वाई वोः कर दो प्वाई हॉाई अ हो कर दो कर दो प्वाई घुँ जा जया? एठी! तया! खड़ merch और ए才 एकी का आड़ बेसे वा कर साल डाइड, इंडिया से कब आए, वोट गूइंग ओन? एक्जैक्ली ऐसे ही हुआ, अस्थियों की जगह कांदा पोहाँ था, और अब वो अमेरिका से भागने मालें, डैड, अब मैं उन्हें अपने हाथों फे ही मारूंगा, तुम फीधा वहीं पहुचो, इफ बार वो नहीं बचेंगे, केदार बोलो, गुंडे हैं, मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज चले जाओ, वो तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे, दादाजी की अस्थियों को काशिय तक पहुचाने का वचन दिया है मैंने, और मैं अपना वचन कभी नहीं तोड़ता, अंकल आप ही से किये बिना हम नहीं जाएंगे, दद्दू की बात में दम है, लेकिन अस्थियों का स्पीड ब्रिकर कौन है, इस लड़की का मंगे तर दौलत के लिए जबरदस्ती से शादी कर रहा है, और वो नहीं चाहता कि दादाजी की अस्थियों को विसर्जित होने से कोई नहीं रो इधर पंडित लोग बैठे थे ना, कहा गए, ये लालची मैन, तु अस्ती चोर का बाप है क्या, तो, तु प्लास्टिक के चावल की बिरियानी खाता है क्या, तुझे अकल नहीं है, अबे तेरी अस्तियों को तु कहा फ्लश करने वाला है, कमोड में, अस्तियों को गंगा में आँग बन करके कनफेस करना, तेरे सारे दाग और धबे वाले कलरफुल पाप, यहां कोई ड्राइ क्लीन वाला भी क्लीन नहीं कर सकता, अरे यार तु कितना बोलता है, मेरे दद्दू भी गंगा में नहने गए थे, नहने के बाद बालों को ड्राइ कर रहे थे, तभी याद आया कि कुछ मिसिंग है, आँग बन करके उन्होंने ध्यान लगाया, तभी याद आया कि उनका रेक्सोना साबुन गंगा में गिर गया, पांच रुपए की रिकवरी के लिए वो गंगा में कूद गये, तभी बाडाई और वो सर-सर-सर भैगे, उस दिन पूरा बना इन शॉट में डीटेल में समझाता हूँ, मेरे दादा आयाश थे, कामवाली बाई को छेडने के चकर में, मोहल लेके लोगों ने उनको बहुत पीटा था, पड़ोसन से उस दिन से उनका ब्रेक ओफ हो गया, दाधी के टोप उन्होंने अपना हेड रख दिया, खुश होकर उन्होंने हेड मसाज दिया, तोन्हों का पैचप हो गया, आगे बहुत इस्टिंग है, पूरा खुन पियागा, क्या, लिसन, मैं शुरू की बिगनिंग से स्टाट करता हूँ, आजादी के एक दिन पहले और बिफोर, मेरी पर दादी को पेट में बहुत जोर का पेंज दादा लात मार रहे थे, और पैदा होते ही, वो राष्ट्र गान की धुन में क्राय करने लगे, चोटे दादा थोड़े बड़े हो गए थे, जब वो पांच साल के हुए, तब उनकी दसवी सालगिर्या मनाई, और जब वो मैरेज एज के हुए, लड़किया उनकी खाना खाते थे, घास तो बकरे की तरफ जबाते थे, अले मेरी सुन, दादा जी सॉल्टी गुलाब जामुन मनाते थे, और उनकी मीठी बिर्यानी फेमस थी, वही बिर्यानी खाकर इनको डिसेंट्री भी हो गई थी, एक डिश और है, मैसू पकापक, आप अगर खाएंगे तुम्हें नॉन स्टॉप खड़े-खड़े सुननी पड़ेगी, उसमें मेरे पर दादा के दादा की स्टूरीज हैं, यह क्या है, अस्तियों दादा जी, अरे, पकड़ो, पकड़ो, ओमारी दादा जी, तो पईयों में भाग्या, उधार खाते में उसे पकड़ो ना, जल् पुजारी साब, मैं चलती हुई कार से दादा जी का पोता बंटी मोल रहा हूँ, अब क्या बागी रह गया, उस लड़की के ससूर का नाती आया था, मेरे दादा जी के अस्तिया ले गया, तुम्हें भी साथ ले जाना चाहिए था, चल बता कहानी जल्दी, उसे भी दादा चलत माना सुना दिया, जिससे मेरा बीपी लो हो गया था, तुमने उसे भी वही कहानी सुनाई, बॉल टू बॉल वही सुनाई सर, आजादी से डेवन बिफोर की बात है, मेरी दादी को पेट में पेनिंग हुई, वो दर्थ के मारे चीक उठी, वापस सुनाओ, अरे मुझसे क्या चाहता है, बोल, मेरे दादा जी जिस पेंसिल से कहानी लिखते थे, वो अंग्रेजों ने पांच करोड में खरी दी थी, उसी पेंसिल को अपनी नाक में डाल, चल फोन काटना यार, आरी नहीं है, फोन कैसे काटू, अबे तो, आरी से याद आया, मेरे दादा मुझे नीचे खुदना है, दादा जी की नाड़ी निकाली और उसका जूला बनाकर जूलने लगी, वोन काट वरना तेरी जीप काट दूंगाने सुनिये, बहुत मज़ेदार है, हवन कुट में डाल अपनी कहानी, कट सर, सर, लिसन, सुनिये, वो, रो मत, फ्रीकी राइड का मजा ले, देश चला, आजा, केदारी, उस कारी में विक्की है, केदारी, मुझे इंडिया की बहुत याद आ रही है, उसे मारने के बाद ही जाएंगे, जेबाल, आज तो तो गया पंडेत, अरे, गेंडा बाड़ी स्पीड से आ रहा है, ये कार पुष्पक विमान न बच जाए, आज मर जाएंगे, और फास्ट चला, अरे, चुप रहे है, मेरे हाथ पीले हुने से पहले ही मेरा श्राद करोगे, ये केदारी, जल्दी कट मार रहे है, मुझे बहुत डर लग रहा है, मैं हूँ न, बिल्कुल मत खबरा, तू गया, पंडित, मैं पंडित हूँ, तो क्या मुझे कमजोर समझ लिया, दम है, तो चूक है, दिखाला, रावन, अहिरावन, महिरावन, और तुष रावन, तेरा गमन हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा, आज ये मेरे हाथ हो मरेगा, छोड़े मुझे, जा, इससे मार कर लड़की को लियाओ, जलो, बहुता अब होगा, जा, जिससे उसे मार ना पड़े? अधारे लिए है भाग मंत्रा चलो भागा अधारे नहीं गार रहे इदर केदारी तो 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 पॉप तो तो अधार सफेद गाड़ी में कोई बचाने आया क्या धोती उठा के लिफ्ट मांदे धोती नहीं अंगुठा उठा के लिफ्ट मांदे लिफ अड़ वागु कुछ और मांगता तो मिल जाता दद्टू मिल गए दद्टू जब सितारी मेंड बजाये तो भगवान भी बचाना पाए ये कुमकरण है बातों से मार देगा विकी कि लाते अची चाल अची चाल जल्दी आख उटी तो जूखाजी हुआ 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 यह किदर नाथ के दारी विकी उसे मत मारो विकी प्लीज उसे से उसो विकी सिंदा मच छोनाओ वे प्लीज उसे चोड़ दो अज अज बुड़ा थोबीजा अरे आजा लॉयर आज तक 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 उन्हे बहुत मर्डर केफ लड़े होंगे पर कभी देखा नहीं होगा आज लाइव मर्डर देख लाइव निकालो रेकॉर्ड कर इसका दी एंड पागल हो गया क्या अवड़ा फेक दे इस तौल हटा चिल्ला मत ब्रामन को मारेगा तो ब्रह्मा हत्या होगी ये पुजारी नारायन का स्वरूप है चल फावड़ा फेक देख लक्ष्मी चली जाएगी फावड़ा फेक ओ फेट जी लक्ष्मी को नारायन के पास आने दो चल तु इधर से जासुर पुजारी महराज इस पे सही करो बीवी ये मोटा भाई बहुत ही पावरफुल लगता है इससे हल्प मंगते है चल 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 मदद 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 लगता है आपके इलाके में नाई लोगों का सूखा पड़ा है तुमारा नाम पोपट लड़ूलाल गो किसकी कथा ये लड़ू गोपल दादा एंसंस की वह कथा मैं क्यू सुनों सुमेसे बक्रा नहीं मिला तेरे दादा ने तुझे लड़ू दिया मुझे थोड़ी दिया आपको भी मिलेगा सुन लीजिए दो शब्दों में निप्टाऊंगा बॉल डादा हुए तो परदाध ये बुलाब जामुन तेरे को लड़्ू को पल बुला तु तूने तो पूरी मिठाई की दुकन खोल डाली मेरे को पहले ही डाइबिटीज है है इसके पास ना पैसा ना जमीन मेरे पास डेड़ी सुरुपा में काम करता है इसके पूरी सोने की खड़ाने गोल्ड माई बांग चड़ाई है क्या रेडु के दादा यानी मेरे गुरुजी ने आखरी दम लेते हुए अपनी सारी प्रोपर्टी ये पोंगा पंडित के नाम कर दी है क्या बोलो डाइड उसका वाइरल किया हुआ वीडियो भी है अरे ओ सुब्रमन्यम तुझे अपना दामात कहते हुए शर्म से सिर जुख जाता है मेरी पोती को इतने दुख दिये प्रापटी के लिए उसकी जान लेने की कोशिश की जानते हो उस हवन वाले दिन ज पोती की जान बचाई उस देवता का नाम केदारी है और आज मैं उसके नाम अपनी पूरी प्रापटी लिखता हूँ बेटा केदारी तुमसे एक विंती है मेरी पोती रेनुका को जीवन में कभी भी कोई तकलीफ मत होने देना मुझसे भादा करू एपोंगा पंडित तेरे हाथ पूजा करने के लिए बने उससे पैसे नहीं गिन पाएगा चल जल दी सही कार नहीं करूंगा गरता है के गोली मारू अ मार खोपड़ी पे एपोंगा पंडित यह हवन नहीं करने का है गोडा दबाया तो वकिल हेवन पहुच जाएगा अरे अरे बसकर हाथ जोड़ू चु बसकर धनम मूलम इधम जगत यह सारा संसार सिर्फ पैसो पर चलता है और इसी पैसे के लिए इंसान अपने संसकार भू लेकिन दादा जी की बात मेरे लिए माइने रखती है कि रेनुका को खुश रखना है और मन की खुशी के लिए दौलत ज़रूरी नहीं आप ये प्रॉपर्टी रख लीजिए रेनुका की खुशी में ही मेरा स्वर्ख छेपा है मेरे दादा जी की अस्तिया जी करता है कि तुम्हारा मुँ मिठा कर दो सॉल्टेट गुलाब जामुन से इसमें सिर्फ आपके दादा जी की अस्तिया नहीं है आपकी उनके प्रतिश रद्धा भी बढ़ी है चोटे होल्ड इट थेंक यो बीडी माचिस तुम्हारी दादी की अस्तिया मैंने काशी में विसरजित की थी मेरी अस्तिया भी काशी में विसरजित कर देना बेटा तो हम लोग टेक करें अख एक और एक और एक और चार दिन से कुछ खाया नहीं यहां के तुम्हें धक्का देगी तुम्हें पहले पुलप्स करने टैक अप कर यार भूख लगी है चलो उटो टेक करते हैं अब चलो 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 नो डिस इस दिस आइक्शली यह गवी अ ब्लेसिंग एक सेल्फी लेते ना यार चाचा ठाय लोग बोलो ना ज्यादा डांस मत करा हो यार क्लाइमेक्स मेरी मिशादी करवा देते यार तुम भी ना कैमरा घूमना चाहिए और क्या बोलता है उसके बाद तुम एंट्री लोगे ज्यादा नस्दीक मज्जा नीचे आ एक मिनट मैं भूल गया पहले तुम मारेगा ऐसे और फिर मैं घुमा के आसे आरामसे चल एक और आरामसे यू फ्रेम में तुम आओगी तुमने डायलोग को जाद किये नहीं नहीं उसके बाद बोलना है करेंगे देख लो एक बाद ब्लास्ट करेंगे देख लो एक बाद स्वीट डिश में लड्डू मेलेगा कट करो एक और टेक लेंगे उस तो सीरेस हो जाओ यार हो एक बात बाद़ आव याओ याओ यह यू exactement है!